नमस्ते एवरीवन, Monica Astrology में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं फरवरी महीने के राशिफल की और Vrishabh Lagna की बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे ग्रह गोचर से। सूर्य तेरह तारीख को कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। शुक्र जो है वो पंद्रह तारीख को मीन राशि के अंदर प्रवेश करने जा रहे हैं। बुध जो है सात तारीख से सत्ताईस तारीख तक मकर राशि के अंदर रहेंगे और उससे पहले वो धनु राशि के अंदर रहेंगे छह दिन तक। तो इस प्रकार के गोचर है, बाकी कोई परिवर्तन नहीं है। सबसे पहले शुरुआत करते हैं आपके लग्न से। Vrishabh Lagna और लग्न का स्वामी है शुक्र, और शुक्र जो है शुरू के पंद्रह दिन तक शुक्र और शनि का एक कॉम्बिनेशन बन रहा है और स्पेशली वो बनेगा आपके दसवें घर में, जब लग्नेश दसवें घर में और वो भी शनि के साथ, और पंद्रह तारीख के बाद वो आपके लाभ स्थान में गुरु के साथ है और लग्न के अंदर मंगल है। ये एक ऐसी परिस्थिति बनती है कि मैं कहूँ कि बहुत ही एक्सीलेंट योग है, जहां पर शुरू के पंद्रह दिन का समय ऐसा है कि जहां पर आपको बहुत बहुत ही पॉजिटिविटी मिलेगी अपने कार्य क्षेत्र के अंदर। अगर कोई भी प्रकार का आप प्रमोशन भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो ये समय बहुत अच्छा है। उसमें आप ये शुरू के जो फिफ्टीन डेज है वहां पर आपको कार्यस्थल में बहुत अप्रिशिएट किया जाएगा अपने काम के लिए। और मंगल यहाँ होने की वजह से डिसिप्लिन और साथ में आ, कहते हैं ना कि काफी एनर्जी लेवल बहुत ज्यादा अच्छा है, प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा है। जो जो लोग आर्किटेक्चर या इंटीरियर डिजाइनिंग के क्षेत्र में है उनके लिए बहुत अच्छी परिस्थिति है। और मंगल लग्न के अंदर होने की वजह से एक तरह से लोगों से आपके कार्य को ज्यादा मजबूत बनाता है। तो अगर कोई भी बड़ा परिवर्तन जॉब के अंदर करना चाहते हैं या कोई भी प्रकार के बड़े निर्णय लेना चाहते हैं तो शुरू के पंद्रह दिन तक जब तक लग्नेश दसवें घर में है तो तब लेना चाहिए, तो आपके लिए बहुत अच्छा है। आ, कोई भी चेंजेस करना चाहते हैं तो शुरू के पंद्रह दिन बहुत अच्छा है। इवन स्थान परिवर्तन के लिए भी बहुत अच्छा समय है। अब बात करते हैं आपके द्वितीय भाव की। द्वितीयेश जो बुध है शुरू के छह दिन तक यहाँ अष्टम भाव में, बाद में सात तारीख को वो भाग्य स्थान में, और ये एक तरह से कहा जाए कि सूर्य के साथ भ्रमण करेंगे तेरह तारीख तक, उसके बाद कोई भी दृष्टि नहीं है उनके ऊपर। यहाँ जो परिस्थिति है कि शुरू में खुद के ही घर को वो देखते हैं और बाद में वो भाग्य स्थान में है, तो कोई भी प्रकार का इन्वेस्टमेंट आप करते हैं उसमें आपको रिजल्ट्स बहुत पॉजिटिव मिलेंगे। फैमिली के अंदर भी पहले से कोई भी चीजों में अगर डिस्प्यूटेड स्थिति थी तो धीरे धीरे वहां पर भी आप समाधान की तरफ आएंगे और बेहतर परिस्थिति में कहूंगी आप इन्वेस्टमेंट एक सही डायरेक्शन में कर पाएंगे और मुझे लगता है करना भी चाहिए। यहाँ पर आपको काफी पॉजिटिविटी और भाग्य का सपोर्ट प्राप्त होता है।
तृतीय भाव की बात करते हैं। तृतीय भाव पर सूर्य की दृष्टि पूर्ण रूप से रहेगी तेरह तारीख तक, उसके बाद बुध की दृष्टि भी रहेगी और गुरु दोनों की ही दृष्टि रहेगी। तो जो जो लोग जर्नलिज्म में है, टूरिज्म का कार्य करते हैं, यात्राओं से कनेक्टेड कार्य करते हैं, इस समय ऐसा है कि यात्राओं से बहुत लाभ है। अगर कोई भी प्रकार के जॉब में है तो वहां भी आपको काफी अच्छी यात्राएं करने का मौका मिलेगा, आपको नई नई जगह जाने का मौका मिलेगा। और ये एक तरह से कहूँ कि नए इनिशिएटिव के अंदर मतलब आप कुछ नया इनिशिएट करना चाहते हैं तो वहां आपके लिए एनर्जी बहुत ही अच्छी रहेगी। और काफी कहते हैं ना कि आप अपने भाई बहनों के साथ भी कोई भी नया कार्य शुरू करना चाहते हैं, या स्पेशली कहूँ कि कोई चाइल्डहुड फ्रेंड्स के साथ इस तरह का कोई नया कार्य शुरू करना चाहते हैं, तो शुरू के पंद्रह दिन का समय मैं बहुत ही अच्छा मानूंगी कि जहां पर कार्य की शुरुआत के अंदर आपको काफी अच्छी सफलता प्राप्त होती है। अब बात करते हैं आपके चतुर्थ भाव की। चतुर्थ भाव का स्वामी सूर्य है जो शुरू में भाग्य स्थान में है, उसके बाद आपके दशम भाव में और खुद के ही घर को देखते हैं, साथ में मंगल की भी दृष्टि यहाँ पर है। तो प्रॉपर्टी के लिए बहुत अच्छा समय है। कोई भी प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं तो पंद्रह तारीख के बाद की परिस्थिति और भी अच्छी है, जहां सूर्य खुद के ही घर को देखेंगे। और ये मन का भी घर है, तो आपका मन जो होगा थोड़ा सा दुविधा में पड़ेगा, क्योंकि जैसे ही पंद्रह तारीख निकलती है, जब सूर्य यहाँ पर दृष्टि करेंगे और साथ में मंगल की भी दृष्टि है, तो यहाँ क्या होता है कि व्यक्ति डिसीजन तो बहुत प्रॉपर ले पाता है, मगर एक घबराहट भी रहती है उसके साथ साथ। और मंगल भी पूर्ण रूप से ऊर्जावान है, तो मुझे लगता है भूमि से रिलेटेड जो भी डिसीजन लेंगे आप, बहुत ही उसके अंदर आप इन्वेस्टमेंट भी करते हैं। कोई भी बड़े डिसीजंस हैं जहां पर कोई घर खरीदना चाहते हैं, कोई बेचना चाहते हैं, इस प्रकार की जो भी परिस्थिति है तो वहां पर आपको पंद्रह तारीख के बाद की परिस्थिति बहुत ही अच्छी है और उसमें आपको आगे बढ़ने में बहुत अच्छे लाभ प्राप्त होंगे। यहाँ जो लोग कहते हैं ना कि थोड़ा सा मानसिक तनाव आपको जरूर महसूस होगा कार्य के ओवरलोड वर्क की वजह से, यानी कि ये थोड़ा सा काम की इंटेंसिटी बढ़ सकती है, उसके कारण आपके मन में थोड़ा सा अशांति हो सकती है। थोड़ी कहते हैं ना कि जब वर्कलोड बहुत ज्यादा होता है तो पंद्रह तारीख के बाद मुझे लगता है वर्कलोड बहुत ज्यादा रहेगा आपका, मगर इन्वेस्टमेंट से आपको बहुत ज्यादा फायदा है। अब बात करते हैं आपके पंचम भाव की। पंचमेश बुध है जो शुरुआत के कहते हैं ना कि शुरू के छह दिन के लिए आपके अष्टम भाव में, उसके बाद आपके नवम भाव में। तो स्टूडेंट्स के लिए कोई भी प्रकार के बड़े डिसीजंस हैं या कोई एडमिशंस लेना चाहते हैं या कोई एग्जाम्स है जिसका आप एक्सपेक्टेड रिजल्ट देखना चाहते हैं, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर सात तारीख के बाद की परिस्थितियां बहुत अच्छी है। अगर आप कोई भी प्रकार के कोर्स में हैं, यानी कि एजुकेशन में आगे बढ़ना चाहते हैं और स्पेशली कोई भी फाइनेंस या टेक्निकल लाइन के अंदर आगे बढ़ते हैं तो सात तारीख के बाद आपको रिजल्ट्स काफी अच्छे प्राप्त होंगे और आपको काफी अच्छे लाभ भी होंगे। और जो भी लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं उनके लिए भी ये समय बहुत अच्छा है। तो यहाँ कोई घबराहट वाली सिचुएशन नहीं है। आई थिंक ये इन्वेस्टमेंट आपके लिए काफी पॉजिटिव रहेंगे। आपकी सिक्स्थ हाउस की बात करते हैं। सिक्स्थ हाउस का स्वामी शुक्र है जो आपके दशम भाव में फिर ग्यारहवें स्थान में। यहाँ पर कोई भी लोन की प्राप्ति करना चाहते हैं आपको प्राप्त हो जाएगा। दूसरी चीज ये कहा जाए कि जॉब के अंदर भी आपको काफी एप्रिसिएशन प्राप्त होगा और शुरू के पंद्रह दिन तक का समय बहुत मजबूत है कि जहां पर कोई भी शत्रु आप पर हावी नहीं हो पाएंगे। मगर पंद्रह तारीख के बाद की जो परिस्थितियां हैं वहां पर आ, अगर शुक्र के पॉइंट ऑफ व्यू से कहा जाए तो लाभ बहुत ज्यादा है। जो भी आपने कार्य किया है उससे बहुत लाभ होगा, आपके इन्वेस्टमेंट्स का आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। तो ये एक तरह से बहुत ही अच्छा समय है। और यहाँ पर हेल्थ की बात करते हैं तो स्वास्थ्य के अंदर कोई भी बोन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स या डायबिटीज से कनेक्टेड प्रॉब्लम्स है तो वहां पर आपको सतर्क रहना है। बहुत ज्यादा घबराने की सिचुएशन नहीं है, मगर मुझे लगता है कि इस तरह की कोई भी समस्या है तो वहां पर आ, थोड़ा सतर्क रहना चाहिए और ब्लड प्रेशर से कनेक्टेड प्रॉब्लम से भी आपको ध्यान रखने की जरूरत है। बाकी बहुत ज्यादा घबराने की स्थिति नहीं है। अब बात करते हैं आपके सप्तम भाव की। सप्तम भाव का स्वामी मंगल बनकर सप्तम भाव को देखते हैं तो बिजनेस के लिए बहुत अच्छा समय है। और अगर आप पति पत्नी के संबंधों में एक कहूं कि ईगो क्लैशेस ना हो, इस चीज का ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पर गुरु की भी दृष्टि है, शनि की भी दृष्टि है और मंगल की भी दृष्टि है। यहाँ पर जो लोग लव मैरिज करना चाहते हैं तो उसके लिए ये पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है कि उनकी चॉइस से आप मैरिज कर सकते हैं, बात को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो ये परिस्थिति काफी फेवरेबल है आपके लिए। यहाँ बहुत ही स्ट्रॉन्ग चांसेस चांसेस है आपके मैरिज के लिए। दूसरी चीज, ये एक ऐसी स्थिति है कि जहाँ ऑलरेडी मैरिड लोग हैं वहाँ ईगो क्लैशेस ना हो, इस चीज का ध्यान रखिएगा, क्योंकि फाइनेंशियल बेनिफिट्स बहुत अच्छे हैं। अगर आप दोनों मतलब जो भी जॉइंट में कोई भी बिजनेस करते हैं यहाँ पर, तो ये पार्टनरशिप में आपको काफी फायदा होगा। इवन कोई नई पार्टनरशिप भी करना चाहते हैं तो ये महीना आपके लिए काफी फेवरेबल है। यहाँ जो लोग कंस्ट्रक्शन और मेडिसिन के अंदर है उनके लिए बहुत अच्छी और फेवरेबल परिस्थिति है। फूड बिजनेस वालों के लिए भी बहुत अच्छा है। अब बात करते हैं आपके अष्टम भाव की। तो अष्टम भाव में बुध है और अष्टमेश जो है वो गुरु है और आपके लाभ स्थान में है। तो यहाँ पर बुध छह तारीख तक ही है, उसके बाद यहाँ गुरु के साथ शुक्र की जो युति पंद्रह तारीख के बाद होगी तो वो रिसर्च के अंदर आपको काफी हेल्प करेगा। और जो भी कहते हैं ना कि लिटरेचर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी परिस्थिति है। प्लस आईटी क्षेत्र में है या डिजाइनिंग क्षेत्र में है तो उसके अंदर आपको अच्छा रिजल्ट प्राप्त होगा। टीचिंग लाइन वालों के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि गुरु और शुक्र आपके पूर्ण रूप से आपके पांचवें घर को देखते हैं। तो जो लोग टीचिंग क्षेत्र में जाना चाहते हैं, टीचर्स हैं, तो उनके लिए पंद्रह तारीख के बाद स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छी परिस्थिति रहेगी। उनके लिए एडमिशन्स लेना बहुत अच्छा रहेगा। अगर रिजल्ट भी एक्सपेक्टेड है तो पंद्रह तारीख के बाद बहुत ही फेवरेबल रिजल्ट है। अब बात करते हैं आपके नवम भाव की। तो नवम भाव में बुध है जो तेरह तारीख तक सूर्य के साथ, उसके बाद यहाँ पर बुध अकेले ही रहेंगे और यहाँ कोई भी बुध के ऊपर कोई भी प्रकार की कोई दृष्टि संबंध नहीं, यानी कि पूर्ण रूप से अकेले रहेंगे यहाँ पर। और जो भी भाग्य का स्वामी है शनि है, जो आपके कर्म के भाव में है, तो यहाँ पर टोटली भाग्य कर्म से जुड़ा हुआ है और साथ में बुध यहाँ होने की वजह से आ, ये कोई भी मास्टर्स करना चाहते हैं तो वहां पर आपके लिए बहुत अच्छी परिस्थितियां होंगी और आपको मास्टर्स के लिए आगे बढ़ना चाहिए। और अगर स्पेशली आप डिजाइनिंग क्षेत्र में करना चाहते हैं तो वहां पर आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। और दूसरी चीज मैं ये कहूंगी कि यहाँ पर भाग्य का सपोर्ट बहुत अच्छा प्राप्त होगा। आ, आप अपने फादर के साथ कोई भी बिजनेस करते हैं या काम करते हैं तो वहां पर आपको थोड़ा सा आ, शांति से कार्य करना होगा तेरह तारीख के बाद, क्योंकि आ, शायद व्यू पॉइंट्स थोड़े डिफरेंट हो सकते हैं, वहां पर कार्य पद्धति डिफरेंट हो सकती है, क्योंकि तेरह तारीख के बाद जब सूर्य शनि का आ, जो कॉम्बिनेशन बनने जा रहा है आपके दसवें घर में, तो वहां पर उनसे बहुत कुछ चीजें सीखने को भी मिलेगी और वहां पर छोटे मोटे आप ईगो क्लैशेस हो सकते हैं आपके आ, कार्य की पद्धति अलग होने की वजह से। बाकी टेंथ हाउस की बात करते हैं। टेंथ हाउस में शनि शुक्र का कॉम्बिनेशन बहुत ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन कहूंगी, क्योंकि लग्नेश दसवें घर में और दशमेश दसवें घर में, तो ये एक पोजीशन शुरू के पंद्रह दिन बहुत मजबूत है। आप प्रमोशन भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं और सुपीरियर्स के साथ आपके जो भी, अगर आप जॉब नहीं है, जॉबलेस है, तो शुरू के पंद्रह दिन आपके लिए जॉब प्राप्ति के लिए बहुत अच्छे हैं। कोई भी स्थान परिवर्तन करना चाहते हैं कर सकते हैं। देखिए एक चीज मैं जरूर कहूंगी, यहाँ से शुक्र निकलते ही जब सूर्य शनि की युति बनेगी दसवें घर में, तो पंद्रह तारीख के बाद आप कार्यस्थल में कोई भी सुपीरियर्स के साथ या कोई भी प्रकार का क्लैशेस को अवॉइड कीजिएगा। यहाँ बहुत सतर्क रहना पड़ेगा, क्योंकि सूर्य शनि से आपको बहुत अच्छा प्राप्त होता है, बहुत कुछ आप अच्छे लेवल तक गवर्नमेंट अथॉरिटीज के साथ भी डील कर पाएंगे, मगर सूर्य शनि के द्वारा विचारों में काफी डिफरेंस होता है, कार्य की पद्धति डिफरेंट होती है। इवन फादर के साथ भी काम करते हैं तो वहां पर भी आपको बहुत शांति से चीजों को सीखना पड़ेगा। वैसे ही अथॉरिटीज के साथ भी आपको आ, वैसे बहुत अच्छे लाभ होंगे, मगर सूर्य शनि साथ होने की वजह से कोई प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन ना हो, कोई डिस्प्यूट ना हो, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। बाकी आ, बहुत मजबूत समय है, यहाँ पर आपको कोई बड़े डिसीजंस और आ, कोई भी नए कार्य की शुरुआत करना चाहते हैं बहुत अच्छा है। मगर जो लोग जो लॉयर्स हैं, जज हैं, इस प्रकार की परिस्थितियों में जो कहते हैं ना कोर्ट से रिलेटेड कार्य करते हैं, उनके लिए ये तेरह तारीख के बाद का समय बहुत ही अच्छा है। जो मेडिसिन में है उनको बहुत अच्छा लाभ होगा। उसके साथ साथ ये जो जो सर्जन्स हैं, यानी कि जो डॉक्टर्स या मेडिसिन के अंदर और वापस सर्जरी डिपार्टमेंट में, उन लोगों के लिए बहुत अच्छी परिस्थिति बनती है। उन इक्विपमेंट्स का कार्य करते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी परिस्थिति है, और प्लस यहाँ कंस्ट्रक्शन लाइन वालों के लिए भी बहुत अच्छा है। तो ये एक ओवरऑल अच्छा है, मगर जैसे सूर्य शनि की युति दसवें घर में है तेरह तारीख के बाद और स्पेशली पंद्रह तारीख के बाद, तो अथॉरिटीज के साथ बहुत ही विनम्रता से आगे बढ़िएगा। वहां पर कोई भी प्रकार की प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन ना हो, इस चीज का ध्यान रखिएगा। ग्यारहवें स्थान की बात करते हैं। ग्यारहवें स्थान में गुरु स्वगृही खुद के घर में है और शुक्र साथ में है। तो ये पंद्रह दिन तक गुरु के साथ शुक्र की युति नहीं है, मगर गुरु अपने घर में बहुत ही लाभकारी स्थिति के अंदर है और साथ में शुक्र जब जैसे ही यहाँ पर आते हैं, शुक्र आपके खुद लग्नेश हैं। तो मुझे लगता है कि ये एक ऐसा इतना मजबूत समय है कि जहां पर जो भी कार्य करेंगे वहां पर आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिजल्ट प्राप्त होंगे। स्पेशली कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा है। इस पूरे ही महीने आपके कॉन्फिडेंस का मतलब कहते हैं ना, बहुत हाई लेवल तक आपका कॉन्फिडेंस रहेगा। कोई भी बड़े डिसीजंस लेना, कोई भी कार्य करना होगा तो वहां पर कोई भी प्रकार की घबराहट नहीं रहेगी। और मुझे लगता है इन्वेस्टमेंट से भी बहुत फायदा है, आपका सर्कल बहुत अच्छा रहेगा, लोगों के साथ आपके जो कहते हैं ना कि सोशल नेटवर्क काफी स्ट्रांग होता हुआ मुझे दिखता है, और स्पेशली पंद्रह तारीख के बाद। और ट्वेल्थ हाउस की बात करते हैं, बारहवें घर का स्वामी मंगल है और लग्न में है और राहु यहाँ पर स्थित है। तो जो लोग बाहर जाना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं, उनके लिए परिस्थिति बहुत ही फायदेकारक है। और यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंटेशन का प्रॉब्लम ना हो, इस चीज का ध्यान रखिएगा, यानी कि डॉक्यूमेंटेशन को दो से तीन बार चेक कीजिए। बाकी यहाँ पर पूर्ण रूप से सफलता के योग बनते हैं। थोड़ा डिलेज हो तो वहां पर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ जो भी स्टूडेंट्स हैं स्पेशली और जो मेडिसिन के अंदर रिसर्च के लिए, मेडिसिन की पढ़ाई के लिए बाहर जाना चाहते हैं तो उनके लिए बहुत अच्छी सफलता है। यहाँ पर कुछ खर्चे आपके ऊपर हावी हो सकते हैं, तो खर्चों के ऊपर नियंत्रण रखिएगा। और कोई भी लीगल मैटर में फंसे हुए हैं तो वहां पर आपको थोड़ा शांति से डील करना पड़ेगा तेरह तारीख के बाद। बाकी बहुत घबराने की स्थिति नहीं है। जो भी परिस्थिति है मैंने आपके सामने रख दी है। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अगर आप मुझसे कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना ईमेल आईडी दिया हुआ है, astrologymonica@gmail.com, आप उस पर मेल कर सकते हैं। मैं आपको पूरी ही जानकारी प्रदान करूंगी कि कैसे मुझसे कांटेक्ट किया जाए और कैसे मुझसे कंसल्टेशन लिया जाए। अपनी परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए अपने पूरे ही महीने को प्लान कीजिए और हमेशा खुश रहिए। Thank you so much. जय श्री कृष्ण।